आज हम बनाने बाले जटपडशी केसी नस्ता बनाते हैं बच्छों के लिए मेरे बच्छे भी स्कूल से आईए इसको भूख लगी बहुत जोड़ से तुम्हें फटा-फट बनाएंगे पोछापुड़ी चलिए शुरू करते हैं ये एक कोटोरी मैदा है अधा कोटोरी सुजी और ये अधा कोटोरी चीनी है इसको मिक्स कर लेंगे थोड़ा-थोड़ा पणी डालके इसका बेटर बना लनाएंग तो हमारा बेटर प्यार है अब तावा गरम कर लेते हैं हमारा गरम हो गया इसमें डाल देते हैं घी बहुत गरम हो गया इसका गैस काम कर देंगे और बेटर इस तरह त्यार कर लेना अधा पतला पक्राबन आलें इस पक दिया इसको फिर से पलता लेंगे इस हमारा पक दिया इसको फिर से पलता लेंगे अधा गी डाल देंगे और एक तेमकर इसको फिर से और एक बार पंठा लेंगे इसको फिर से और एक बार पंठा लेंगे यह हमारे मैदे का पुछा पुड़ी तियार है अब हम बनाएंगे गेहूंक आठा का आठे के पुछा पुड़ी बनाने के लिए एक का पाटा लिया है और अधा बाटी चीनी इसमें सुझी नहीं डालते हैं वस चीनी और आठा और पानी फटा फट से पास मेड में तयार पुछा पुड़ी हमारा है थोड़ थोड़ पॉनी डालके इसको अच्छी से मिक्स कर लेंगे मारा बेटर तयार है आप चाहे तो इसे गुड़ में भी बना सकते हैं मेरे बच्चे चीनी का खाते हैं इसलिए मैं चीनी का बना रही है ताबा गरम हो गया है विसमें डालते हैं एक चमचा घी इसके इसे जब भी बनाएं धी मियाज पर बनाएं तो फिर जल जाते हैं ते जांक पर बनाया तो थोड़ा सा फिर शीष में गी डाल लाते हैं चालो साइट से अभी निकलने माचान होगा इसको पल्टा लें इसे फिर से पल्टा लेते हैं थोड़ा भी नहीं पकाई तो थोड़ा तेज कर लेते हैं आज कम करके मैं पकाई थी न अब हमारा पीछे अच्छी तरस पक गया अभी से उल्टा लेते हैं हमारा अच्छी को पुछा पुड़ी तयार है इसे अच्छा आर के साथ ठाएंगे हमारी ये रेसिपीक कैसी लगी आपको कमेंट करके बताएं हमारी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद हमारे टीवाद